Mumbai सिर्फ इंडिया की ही नहीं, वर्ल्ड की फेमस सिटी है। सपनों की नगरी के नाम से भी जाना जाता है इसे, क्योंकि यहाँ फेमस बॉलीवुड है। आज मैं लेकर चलता हूँ आपको इसी मुंबई नगरी के 5 ऐसे फेमस प्लेसेस पे जो आप एक ही दिन में विजिट कर सकते हो और एंजॉय कर सकते हो फैमिली के साथ भी। तो let's start. Number 1, Gate of India. सबसे पहले हम जाएंगे गेट ऑफ इंडिया, क्योंकि मुंबई का सबसे फेमस प्लेस है ये, और इसके साथ ही आपको बोनस में मिलता है मुंबई का ताज होटल भी देखने को, जो उसके बिल्कुल पास में ही सिचुएटेड है। मैं आपको उसकी थोड़ी सी हिस्ट्री बताऊंगा तो आप एंजॉय कर सकते हो। दिसंबर 1911 में इस फेमस मॉन्यूमेंट की आधारशिला रखी गई थी किंग जॉर्ज फिफ्थ के मुंबई आने की खुशी में, और 1924 में इसको पब्लिक के लिए ओपन कर दिया गया और तब से शान से खड़ा है मुंबई का फेमस मॉन्यूमेंट का गौरव प्राप्त करके। अगर आप मुंबई में हैं तो यहाँ एक बार विजिट तो जरूर बनता है, सिर्फ इस मॉन्यूमेंट को देखने के लिए नहीं, इसके पास की जो ब्यूटी है उसको भी देखने के लिए, अरेबियन समुंदर को देखने के लिए और हिंदुस्तान का फेमस होटल ताज देखने के लिए जो उसके साथ में ही लगा हुआ है। तो गाइज आपको एक ही विजिट में बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी देखने को। आप देख सकते हैं मुंबई का ताज होटल, ये है ना ब्यूटीफुल, अमेजिंग। अगर आप मुंबई में हैं तो इस अमेजिंग प्लेस पर पहुंचना बहुत ईजी है। अगर आप यहाँ की लोकल ट्रेन से फेमिलियर हैं तो CST station यहाँ का है और चर्च गेट स्टेशन, वहाँ से सिर्फ 40 रुपीज़ के शेयर टैक्सी में आप आ सकते हो और ओला उबर करके कहीं से भी मुंबई के किसी पार्ट से आप पहुंच सकते हो। बहुत ही फेमस जगह है ये। वो जो फेरी आप देख रहे हो इसका भी एक आप शॉर्ट ट्रिप ले सकते हो, यहाँ पर अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हो। आधे घंटे का ट्रिप रहता है वो। ये है मरीन ड्राइव, हमारी टॉप 5 में से सेकंड नंबर प्लेस। वो इसलिए क्योंकि गेट ऑफ इंडिया से बहुत नज़दीक है ये। हमने 40 रुपीज़ की शेयर टैक्सी की और यहाँ पहुंच गए। सिर्फ 2 किलोमीटर का डिस्टेंस है। अगर आपको वॉक करना पसंद है तो आप वॉक करके भी आ सकते हो और इस मरीन ड्राइव की ब्यूटी एंजॉय कर सकते हो। मरीन ड्राइव बहुत ही फेमस है क्योंकि ये मुंबई का क्वीन नेकलेस भी कहलाती है। तो क्वीन नेकलेस से बोलते हैं कि मुंबई क्वीन है और इसका नेकलेस है क्योंकि रात में जब लाइट्स जलती है तो ये पूरा जो रोड है, इसका जो कर्व है, ऐसा लगता है जैसे कोई नेकलेस है।
3 किलोमीटर लंबा प्रोमेनेड है ये। नरीमन पॉइंट से शुरू होकर गिरगांव चौपाटी तक पहुंचता है। साथ में 6 लेन रोड है। अगर आप सनसेट देखने के शौकीन हैं तो trust me guys, this is the best place. यहाँ से सनसेट बहुत ही ब्यूटीफुल दिखता है क्योंकि सामने अरेबियन सी में एकदम डूबता हुआ नजर आता है आपको, और यू शेप में आपको मुंबई की पूरी स्काईलाइन दिखती है, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स और स्ट्रीट लाइट्स का रिफ्लेक्शन दिखता है। मुंबई की एक और ख़ास बात, और मुझे लगता है सिर्फ वो मुंबई में ही है, वो ये है कि आप यहाँ बैठ के एंजॉय कर सकते हो और आपका पड़ोसी, आपके आसपास वाले are not bothered कि आपकी प्राइवेसी में कोई दखल नहीं देता है, कोई आपको डिस्टर्ब नहीं करता है। People believe in live and let live. वो देखिए सामने एयर इंडिया की बिल्डिंग है, पीछे ट्राइडेंट होटल की बिल्डिंग है। सो मुझे यहाँ ये बहुत बात अच्छी लगती है कि आप आराम से अपने फैमिली, अपने ग्रुप के साथ एंजॉय कर सकते हो बिना ये सोचे कि बाजू वाला क्या सोच रहा होगा या आपको कुछ बोलेगा। इतना क्राउड आसपास होते भी आप अपनी प्राइवेसी एंजॉय कर सकते हो, है ना कमाल की बात। वो देखिए मैं भी एंजॉय कर रहा हूँ अपने दोस्तों के साथ। ओ मुंबई। और अब हम पहुंच गए हैं kamla nehru park, जो हमारी लिस्ट में है नंबर 3।
kamla nehru park है मालाबार हिल्स में। जैसा कि नाम से ही पता चलता है, मालाबार हिल्स, बहुत माल वाले लोग रहते हैं इधर। बहुत ही प्राइम लोकेशन है मुंबई की। इस एरिया में बहुत सारे गवर्नमेंट और मिनिस्टर्स के ऑफिसेज हैं, बंगलोज हैं। लेकिन उससे पहले
हे गाइस, मैं पहुंच गया हूं गड्डी लेकर kamla nehru park. बारिश का मौसम है लेकिन लकीली आज के दिन बारिश नहीं हो रही है और मेरे लिए बहुत अच्छा है क्योंकि मैं बाइक पे ट्रैवल करता हूँ। और ये देखिए पहुँच गया हूँ सबसे फेमस पॉइंट, इसको बोलते हैं जायंट शू हाउस। बच्चों को बहुत पसंद है ये एंड 12 साल के बच्चे ऊपर जा सकते हैं, उसमें ट्रैवल कर सकते हैं। अफसोस मैं नहीं जा सकता, है ना ब्यूटीफुल। और इसके बराबर से दिखता है मरीन ड्राइव का अमेजिंग व्यू, अभी हम वो भी देखेंगे, तो let's go.
मैं आपको याद दिला दूं कि ब्यूटीफुल शू हाउस अभी अभी रिसेंटली ओपन हुआ है after 2 years of restoration work. पहले येलो कलर का हुआ करता था। और ये देखिए मुंबई की सबसे ब्यूटीफुल बालकनी, यहाँ से आपको नजर आता है पूरा मरीन ड्राइव। और ये देखिए चौपाटी का एरिया है, वो सैंड जो दिखाई दे रही है आपको। ब्यूटीफुल प्लेस है दोस्तों। और राइट में आपको दिखाई रही है एयर इंडिया की बिल्डिंग। यहाँ एक बार तो आना बनता है अगर आप मुंबई के ट्रिप पे हो।
इस ब्यूटीफुल पार्क को आप मालाबार हिल्स के लंग्स भी बोल सकते हैं। इतनी ग्रीनरी है यहाँ और बहुत ही बड़े एरिया में है। अभी मैं आपको पूरा टूर कराता हूँ। अमेजिंग प्लेस है और thanks to हमारे बीएमसी, उन्होंने बहुत अच्छे से मेंटेन किया है। मुझे पता नहीं किस डिपार्टमेंट के अंडर आता है, but it is very well maintained. और अब देखते हैं यहाँ का एक और ब्यूटीफुल अट्रैक्शन, आपको मज़ा आ जाएगा। ये उसका रूफ जो उन्होंने पेंट किया है अमेजिंग है, वो देख सकते हैं आप, एको पॉइंट है ये।
Hello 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 Mumbai. Guys, Marine Drive से kamla nehru park बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, हार्डली 2 किलोमीटर होगा। आप टैक्सी से आ सकते हैं, यहाँ पे अपनी प्राइवेट व्हीकल से भी आ सकते हैं, लेकिन एक बार यहाँ आ गए तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा। जो मरीन ड्राइव अभी आप देख कर आ रहे हैं उसी का यहाँ से आप बालकनी व्यू देख सकते हैं, जैसा कि मैंने भी आपको दिखाया पहले। और वो फेमस जूता घर जो आपने देखा, जो बच्चों की एक बेहद ही फेमस पोएम है, there was an old woman who lived in a shoe, उसके आधार पर डिजाइन किया गया है। बच्चों को बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप फैमिली के साथ और आपके फैमिली में बच्चे हैं तो यहाँ आना जरूर बनता है, don't miss it.
कभी न बीते चमकीले दिन।
Hey guys, अब हम पहुंच गए हैं जुहू बीच, जो आता है नंबर 4 पे टूरिस्ट प्लेसेस में। जुहू बीच मुंबई का सबसे अच्छा बीच है। इनफैक्ट मैं तो कहूँगा मुंबई का सबसे अच्छा और फेमस बीच है। आप देख सकते हैं एम्पल पार्किंग है, सिर्फ यही नहीं एक दूसरा भी पार्किंग प्लेस है। और पहले आप इंजॉय कीजिए ब्यूटीफुल सनसेट को। ये संडे का सीन है दोस्तों, तो यहाँ पे हमेशा आपको क्राउड मिलेगा। मानसून is fading away, तो बादल आपको दिखेंगे आसमान पे। और यहाँ का फूड भी बहुत फेमस है, मुंबई की पाव भाजी और रगड़ा पैटिस बहुत ही फेमस है यहाँ का। आप जरूर ट्राई कीजिए अगर यहाँ आते हैं तो। जुहू बीच पहुँचना भी इतना ही आसान है। सांता क्रूज, विले पार्ले और अंधेरी स्टेशन यहाँ के नियरेस्ट लोकल स्टेशन है अगर आप लोकल ट्रेन से आते हैं। और ये बस से भी बहुत वेल कनेक्टेड है, प्लस ओला उबर तो आपको मिल ही जाएंगे कहीं से भी, किसी भी पार्ट से आप यहाँ पहुँच सकते हो।
इस समय हाई टाइड है तो पानी काफ़ी अंदर तक आया हुआ है, इसलिए लोग किनारे पे हैं। अगर लो टाइड होती है तो सी थोड़ा पीछे चला जाता है और आपको काफ़ी बड़ा लंबा प्लेस मिलता है घूमने, एंजॉय करने के लिए, सैंड पे बैठने के लिए और फैमिली के साथ पिकनिक मनाने के लिए। एंड ऑफ कोर्स यहाँ का सनसेट भी बहुत फेमस है, अगर आपको बैठने की जगह मिल गई तो। जुहू बीच मालिश के लिए बहुत फेमस है, आपको मालिश वाले मिल जाएंगे, भेलपुरी वाले मिल जाएंगे, सींग दाने वाले मिल जाएंगे। और ऑफ कोर्स हो सकता है मुंबई का कोई सेलिब्रिटी वहाँ वॉक जॉगिंग करता हुआ भी मिल जाए आपको। जुहू बीच जिस एरिया में वो मुंबई का बहुत ही पॉश एरिया है। जुहू यहाँ पे काफ़ी सारे फेमस हिंदी फिल्म स्टार रहते हैं, अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र, जितेंद्र, हेमा मालिनी और भी बहुत सारे स्टार्स रहते हैं। और अब चलते हैं नंबर 5 टूरिस्ट प्लेस की तरफ, तो let's go.
तो गाइस हम लोग पहुंच गए फेमस बांद्रा चर्च। ये देखिए, ये चर्च बहुत फेमस है, बहुत आइकॉनिक चर्च है यहाँ की। और जिस लोगों ने भी अमर अकबर एंथोनी देखे हैं, जो 90s के लोग हैं, मतलब 70s के, वो उसको आइडेंटिफाई करेंगे। अमिताभ बच्चन यहीं पे पला बढ़ा था इसी चर्च में।
It is also known as the Basilica of Our Lady of the Mount. ये चर्च 1640 में बनी थी और रीबिल्ट हुई थी 1761 में। ये रोमन कैथोलिक चर्च है और अरेबियन सी यहाँ से सामने ही नजर आता है। पूरे हिलॉक पे बनी हुई है जो 80 मीटर हाइट पे, मैंने पहले ही बताया था। यहाँ पर एक एनुअल फेयर होता है जो बांद्रा फेयर के नाम से फेमस है। वो सितंबर के 8वें दिन से शुरू होता है और बहुत दूर दूर से लोग आते हैं उसमें। आसपास के लोग भी तो इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन दूर दूर से लोग उसको अटेंड करने आते हैं। एक इंटरेस्टिंग स्टोरी माउंट मैरी की चर्च के बारे में है कि एक कोली क्रिश्चियन फिशरमैन को सपना आया था उस जमाने में कि मदर मैरी का स्टैचू सी में फ्लोट हो रहा है। और कमाल की बात है, नेक्स्ट डे जब वहाँ के लोगों ने देखा तो उन्हें एक फ्लोटिंग स्टैचू मिला मदर मैरी का और उन्होंने वहाँ स्थापित किया। और क्योंकि हिलॉक था, इसको मॉट मैली के नाम से जाना जाता है। Molly means mother, Mount means mount. 1669 में एक बुक पब्लिश हुई थी, इसका नाम था Saint Andrew's Church Bandra between 1616 and 1966। उस बुक में भी इस स्टोरी का जिक्र है। उसमें एक लेटर पब्लिश हुआ था जिसमें इस कोली क्रिश्चियन फिशरमैन की बात को मेंशन किया गया है।
और जो लोग हिंदी फिल्म के फैन हैं उनको मैं याद दिला दूं कि एक आइकॉनिक फिल्म अमर अकबर एंथनी, मनमोहन देसाई उसके डायरेक्टर थे और उसमें अमिताभ बच्चन, विनोद खन्ना एंड ऋषि कपूर के बहुत ही अच्छे रोल थे। वो यहाँ शूट हुई थी और उसमें अमिताभ बच्चन का जो कैरेक्टर था वो इसी चर्च में पला बढ़ा हुआ था। है ना कमाल। पिक्चर बहुत अच्छी है, कॉमेडी है, थोरो आप एंजॉय करेंगे। हाँ, लॉजिक थोड़ा साइड में रखिएगा, बट पिक्चर बहुत ही इंजॉयबल है, मेरी तो फेवरेट है। सो गाइस, अगर आप मुंबई आए हो और आप किसी मिरेकल की तलाश में हो तो Mount Mary church perfect place है आने के लिए। May God bless you. और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पहुंचना कैसे है। अगर आप लोकल ट्रेन से फेमिलियर हैं तो बहुत ही सिंपल है। वेस्टर्न लाइन पे बांद्रा का स्टेशन है, वेस्ट साइड में उतरिए, ऑटो पकड़िए। यहाँ से बस की भी रेगुलर सर्विस है, बहुत ही अच्छी सर्विस है, आप यहाँ आ सकते हैं। मुश्किल से आपको 20 मिनट से आधा घंटा लग सकता है, अगर ट्रैफिक ज़्यादा है तो थोड़ा और लग सकता है। आप अगर ओला उबर करेंगे तो कहीं से भी यहाँ पहुँच सकते हैं। बहुत ही फेमस प्लेस है।
एक्चुअली शिवालिका की वजह से आज मैं पहली बार उधर गया हूँ जहाँ हम कैंडल ऑफर करते हैं। मैंने हमेशा नीचे से ही देखा था और निकल जाता था, तो आज मेरी भतीजी की वजह से मैंने वो भी किया। और it's good to offer your prayer, आपको आपके मन में जो है वहाँ ऑफर कर सकते हैं।
यहाँ कहते हैं जो मांगो मिल जाता है।
तो गाइज, ये थी मुंबई की आइकॉनिक माउंट मैरी चर्च, को बांद्रा चर्च के नाम से भी जाना जाता है। और इसी के साथ हमारे कंप्लीट हो जाते हैं 5 top places to visit in Mumbai. लेकिन अगर आप यहाँ तक अभी तक हैं और बने हुए हैं तो आपको एक और बोनस पॉइंट में दिखाता हूँ जो बांद्रा में ही है और माउंट मेरी चर्च के एकदम नजदीक है, उसको बोलते हैं bandra fort. तो let's go. Guys, अगर आप रिलेशनशिप में हैं और अभी तक आपने प्रपोज नहीं किया है तो ट्रस्ट मी, आप सही जगह आए हैं। Bandra Fort the best romantic place in Mumbai. 1640 में पोर्चुगीज ने ये फोर्ट बनाया था अपना सर्विलेंस स्टेशन के रूप में, लेकिन आज इसकी ब्यूटी अलग ही है। bandra fort फेमस है अपने ब्यूटीफुल सनसेट्स के लिए। सामने अरेबियन सी में जब आप सन को डूबते हुए देखते हो तो मजा आ जाता है दोस्तों।
यहाँ से आप ब्यूटीफुल सनसेट के साथ साथ एंजॉय कर सकते हो मुंबई के फेमस बांद्रा वर्ली सी लिंक को भी। देखिए सामने वो नजर आ रहा है, बिल्कुल पास में ही है, ब्यूटीफुल साइट है।
तो दोस्तों अब चला जाए फोर्ट की तरफ। ये देखिए गेट के अंदर घुसे हम, सब तरफ लोग फोटोग्राफ लेते हुए, दोनों तरफ अलग व्यू है, एक तरफ सी लिंक दिखता है, दूसरी तरफ बांद्रा की स्काईलाइन दिखती है। This teenager having a time, nice jump.
Wow, let's take a look around. और ये देखिए एक 360 व्यू ऑफ पॉइंट जहाँ मैं खड़ा हूँ अभी,
है ना ब्यूटीफुल दोस्तों, एक बार विजिट तो बनता है अगर आप मुंबई आए हो तो।
तो गाइस bandra fort के साथ ही हमारा ये टूर एंड होता है। आपने मुंबई के 5 बेस्ट प्लेसेस देखे। अगर आप gateway of india से शुरू करेंगे और मरीन ड्राइव की तरफ जाएंगे, फिर kamla nehru park कवर करेंगे क्योंकि वो एक ही लाइन में है। उसके बाद आप आ जाइए बांद्रा की तरफ, वहाँ आप bandra fort एंजॉय कर सकते हैं, माउंट मैरी चर्च एंजॉय कर सकते हैं और उसके बाद आप आ सकते हैं जुहू की तरफ, तो आपको जुहू बीच भी देखने को मिल जाएगा। और ये सब चीज़ें आप एक ही दिन में कवर कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। और ये सारी चीज़ें ऐसी हैं, ऐसे टूरिस्ट प्लेस हैं जहाँ फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स के साथ एंजॉय कर सकते हो, अपने बेस्ट पार्टनर के साथ एंजॉय कर सकते हो। एंड होपफुली आपको मेरा ये वीडियो भी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एडवेंचर के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you very much.